राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। आज हम सावन मास के महात्म्य का 28वां अध्याय सुनेंगे। इस अध्याय में आज हम सावन मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि का महात्म्य सुनेंगे। भगवान महादेव सनत कुमार से बोले कि हे सनत कुमार, जो फल कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत करने से मिलता है, वही फल सावन मास की शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि अर्थात त्रयोदशी का व्रत और स्नान करने मात्र से ही मिल जाता है। शंखो उद्धार तीर्थ में स्नान करने, दर्शन करने से जो फल मिलता है, वही फल सावन मास के शुक्ल पक्ष की प्रदोष का व्रत करने से मैं प्रदान कर देता हूँ। जो मनुष्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि अर्थात प्रदोष का व्रत करता है, स्नान करता है, दान करता है, उसे कभी भी गरीबी का दुख नहीं झेलना पड़ता। व्यतीत योग में संक्रांति में तथा चंद्र व सूर्य ग्रहण में दान करने से, कुरुक्षेत्र में जाकर स्नान करने, दर्शन करने से जो पुण्य मिलता है, वही पुण्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि में व्रत और दान करने से ही मिल जाता है। हे सनत कुमार, अश्वमेघ यज्ञ, राजसूय यज्ञ और 1000 गायें दान करने से जो पुण्य मिलता है, उससे भी 100 गुना पुण्य सावन मास के शुक्ल पक्ष के प्रदोष का व्रत करने से ही मैं प्रदान कर देता हूँ। 1000 तपस्वियों को 60 वर्ष तक भोजन कराने से जो फल मिलता है, वही फल सावन मास के शुक्ल पक्ष के प्रदोष तिथि का व्रत करने, दान करने से ही मिल जाता है। जो मनुष्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन घर आए अतिथि और भिखारी को भोजन करा के दान देता है, उसके पुण्य का वर्णन तो ब्रह्मा आदि देवता भी करने में असमर्थ है। 1000 गाय दान करने से जो पुण्य मिलता है, उससे 10 गुना पुण्य सावन मास की शुक्ल पक्ष के प्रदोष का व्रत करने से ही मैं प्रदान कर देता हूँ। जो मनुष्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी का दिन व्रत करता है, दान पुण्य करता है और रात्रि में भजन कीर्तन में समय बिताता है, मेरी स्तुति करता है, शिव पुराण को पढ़ता है और व्रत की समाप्ति पर श्रेष्ठ ब्राह्मण को भोजन कराकर दूध देने वाली गाय बछड़ा सहित दान में देता है, मनुष्य तीनों लोकों में कोटि देवताओं से पूजनीय होते हैं। सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन व्रत के साथ योग्य ब्राह्मण को भोजन कराकर अन्न, वस्त्र और रुपया दान करने का कोटि और अक्षय फल मिलता है। जो पुण्य पूरे सावन मास में व्रत, स्नान और दान करने से मिलता है, वही पुण्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को भूखे को भोजन कराने से ही मिल जाता है। सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को पूरे विधि विधान से स्नान, व्रत, दान, भजन, कीर्तन, रात्रि जागरण करने से उस मनुष्य के पितर स्वर्ग में सुधा का पान करते हैं। इस दिन दिए गए दान का महात्म्य तो देवता भी वर्णन करने में असमर्थ है।
हे सनत कुमार, सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन सूर्य उदय से पहले उठकर किसी पवित्र तीर्थ नदी में स्नान करके व्रत का संकल्प करना चाहिए। पूरे दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। मेरा और देवी पार्वती का पूजन करना चाहिए। शाम के समय दोबारा पूजन करें। पूरी रात्रि भजन कीर्तन में बितावें। उस दिन एक योग्य पंडित को सपत्नीक भोजन करा के यथाशक्ति अन्न, वस्त्र, रुपया, छाता, छतरी, कपड़े जरूर दान में देना चाहिए। पूरे दिन जो मनुष्य ऐसे बिताता है उसके 7 जन्मों के पापों को मैं धो डालता हूँ। वह मनुष्य पुत्र, पौत्र, धन संपत्ति से युक्त होकर धन धान्य का अधिकारी बनता है। उस मनुष्य की 7 पीढ़ियों को कभी भी दरिद्रता का मुंह नहीं देखना पड़ता। उसके ऊपर देवी पार्वती सहित मेरा आशीर्वाद बना रहता है। उस घर में स्थायी लक्ष्मी का वास हो जाता है। देवी अन्नपूर्णा का उसके ऊपर कोटि गुना आशीर्वाद होता है। जो मनुष्य त्रयोदशी तिथि को ब्राह्मणों को बछड़ा सहित दूध देने वाली गाय दान में देता है, उस मनुष्य के सभी पापों का नाश हो जाता है। वह मनुष्य अपने साथ अपने 7 कुलों का उद्धार कर देता है। हे सनत कुमार, समस्त तीर्थों में जाकर स्नान करने, दर्शन करने से जो पुण्य फल मिलता है वही पुण्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को गरीबों को अन्न, वस्त्र, रुपया, छाता दान करने से ही मिल जाता है। ब्रह्म हत्यारा, मद्यपान करने वाला, असत्य बोलने वाला, चोरी करने वाला, गुरु व भाई बंधुओं से द्वेष रखने वाला, अगर वह भी सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को पवित्र तीर्थ में जाकर स्नान करता है, व्रत करता है, दान पुण्य करता है और मौन रहता है और मन में यह धारण कर लेता है कि मैं पवित्रता से इस व्रत को करूंगा, तो मैं उसके जीवन भर के समस्त पापों को धो डालता हूँ और वह इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद मेरे शिवलोक को पाता है। जो मनुष्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि का व्रत धारण करते हैं वे सूर्य के समान देदीयमान होते हैं। वे 7 जन्म तक ब्राह्मण की योनि में जन्म लेते हैं। सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मेरा देवी पार्वती सहित पंचामृत से स्नान करावें, वीलपत्र, पुष्प, धतूरा, आंकड़े के फूल चढ़ावें, नैवेद्य चढ़ावें, नारियल चढ़ावें। जो मनुष्य ऐसा करता है वे वैभवशाली होकर इस दुनिया के सभी सुखों को भोगते हैं और जो श्रद्धा पूर्वक भूमि, स्वर्ण, छाता, अन्न, वस्त्र, उपनाह, दूध देने वाली गाय दान में करते हैं वे स्वर्ग में जाकर इंद्र के समान सुख भोगते हैं। जो मनुष्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि के दिन मंदिरों, पवित्र नदियों में 14 दीपकों का दीप दान करते हैं, उनकी महिमा का वर्णन तो ब्रह्मा, विष्णु, कोई भी देवता भी नहीं कर सकता। जो मनुष्य मात्र त्रयोदशी को मेरा पूजन कर लेता है, चरणामृत पीकर पूरा दिन बिताता है और अन्न जल ग्रहण नहीं करता, वह मेरे सायुज्य लोक को पाता है। वह आवागमन के चक्र से छूट जाता है। वह मनुष्य मेरा शिवगण बनकर मेरे कैलाश का अधिकारी हो जाता है। आज के दिन जो मनुष्य शिव पुराण को पढ़ता है, मेरी कथाओं और महात्म्य को सुनते हैं या सुनाते हैं, वे कीर्तिवान, धनवान, बलवान, स्वस्थ, कंचन जैसी काया पाते हैं। अगले जन्म में चतुर्गनी सेना के प्रतापी राजा बनते हैं। भगवान महादेव सनत कुमार से बोले कि जो मनुष्य सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी को दान करते हैं, वे निरोगी कंचन जैसी काया पाते हैं। अन्न से हवन करने वाले सुपात्र और दीर्घायु संतान का सुख पाते हैं। जो मनुष्य आज के दिन गरीबों को अन्न, वस्त्र, रुपया और ऋतु फल दान में देते हैं, वे ब्रह्मा के समान सुखों को भोगते हैं। आज के दिन जो बड़ पीपल, आंकड़े और तुलसी और शालिग्राम का भी पूजन करते हैं तो वे स्वर्ण दान और गोदान करने जितना फल पा लेते हैं। आज के दिन तुलसी को जो धारण करता है तथा अंत में विष्णु भगवान के निमित्त ब्राह्मणों को दान देते हैं, वे विष्णु लोक को पाते हैं। हे सनत कुमार, जो मनुष्य आज के दिन विष्णु और मेरे देवालयों में भजन, कीर्तन, नृत्य करते हैं, उन्हें कोटि गुणा फल मैं प्रदान कर देता हूँ। जो मनुष्य उत्तम ध्वनि वाला घंटा सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन मंदिरों में दान करते हैं, वे अपनी पूरी आयु पर्यंत तक स्वस्थ, निरोगी, कंचन जैसी काया पाते हैं। दशों दिशाओं में उनकी कीर्ति यश फैलती है। वे धन संपत्ति से पूर्ण होकर अपने सात कुलों का नाम रोशन कर देते हैं। जो मनुष्य दोपहर के समय घर आए अतिथि को आज के दिन भोजन कराकर दक्षिणा देता है, वह अपने सात कुलों का उद्धार कर देता है। उस मनुष्य के परिवार के सभी बच्चों का मैं भाग्य उदय कर देता हूँ। इस प्रकार आज मैंने आपको इस अध्याय में सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि अर्थात प्रदोष व्रत का महात्म्य सुनाया। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। इस अध्याय में आज मैं आपको सावन मास के स्नान की दो छोटी छोटी कहानियाँ सुनाऊंगी। साथ ही सावन मास के अगस्त्यअर्ध्य विधान का पूरा वर्णन भी इस अध्याय में आएगा। आइए अब हम सावन मास के महात्म्य का 28वां अध्याय सुनते हैं। सबसे पहले हम सावन स्नान की और सावन मास की कहानी सुनते हैं। एक बार की बात है, शनिदेव कैलाश पर्वत पर महादेव जी से मिलने पहुंचे, क्योंकि महादेव जी सूर्य पुत्र शनिदेव के गुरु थे। शनिदेव सभी को बराबर दंड देते हैं, चाहे वे स्त्री हो, पुरुष हो, जानवर हो, देवता हो, असुर हो, गंधर्व हो, सबको उनके कर्मों के आधार पर दंड देते हैं। तब एक बार महादेव जी का समय आया, तब शनिदेव की वक्र दृष्टि उनके ऊपर पड़ने वाली थी, तो शनिदेव महादेव जी को पहले ही सूचित करना चाहते थे।
तो शनिदेव महादेव जी के पास कैलाश पर्वत पर पहुँचे। तब महादेव जी ने शनिदेव से कहा कि अरे आज तुम्हारा कैलाश पर्वत पर किस लिए आना हुआ? तब शनिदेव ने अपने गुरु महादेव जी को प्रणाम किया और महादेव जी से बोले कि गुरुजी मुझे क्षमा करना, कल मैं आपकी राशि में प्रवेश करने वाला हूँ, मेरी वक्र दृष्टि से आप बच नहीं पाएंगे। तब शिव जी को शनिदेव की बात अच्छी नहीं लगी। महादेव जी बोले कि अच्छा शनिदेव, ये बताओ तुम कितने प्रहर तक मेरी राशि में रहोगे? तब शनिदेव बोले कि गुरुदेव सवा प्रहर तक मैं आपकी राशि में रहूँगा, फिर मैं दूसरी राशि में प्रवेश कर जाऊँगा। तब दूसरे दिन महादेव जी सुबह उठते ही कैलाश पर से धरती पर चले गए और उन्होंने हाथी का वेश बना लिया और वे जंगल में इधर उधर भूखे प्यासे भटकते रहे। महादेव जी मन ही मन खुश हो रहे थे कि वो शनिदेव की वक्र दृष्टि से बच गए। शाम होने पर महादेव जी पुनः कैलाश पर अपने रूप में वापस आ गए। तभी शनिदेव उनसे मिलने के लिए कैलाश पर पहुंच गए। महादेव जी शनिदेव से मुस्कुराते हुए बोले कि अरे शिष्य, क्या तुम्हारी वक्र दृष्टि मुझे ढूंढ रही है? क्या तुम्हारी वक्र दृष्टि आज मुझे ढूंढ नहीं पाई? क्या हुआ तुम्हारी वक्र दृष्टि का? तब शनिदेव महादेव जी से बोले कि गुरुदेव, वो मेरी वक्र दृष्टि ही थी जिससे आप हाथी बनकर पृथ्वी पर पूरे दिन भूखे प्यासे इधर उधर विचरण कर रहे थे। ऐसा सुनकर महादेव जी को शनिदेव और भी प्रिय लगने लगे और कैलाश पर्वत पर शनिदेव के जयकारे लगाने लगे। आइए अब हम सावन मास की एक और कहानी सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक नामी महात्मा जी पहुंचे। गांववासी सभी महात्मा जी के प्रवचन सुनने के लिए पहुंचने लगे। उसी गांव में एक आदमी था, उसने कभी कोई दान पुण्य व्रत उपवास नहीं किया। वह एक ठग था। एक दिन उसकी पत्नी ने अपने पति से महात्मा जी के पास जाकर प्रवचन सुनकर आने के लिए कहा तो वह ठग भी महात्मा जी के पास पांडाल में पहुंच गया। महात्मा जी उसे देखते ही समझ गए कि यह इंसान कभी मंदिर की सीढ़ी भी नहीं चढ़ा होगा। ठग महात्मा जी के पास जाकर बैठ गया। न तो उसने महात्मा जी को प्रणाम किया, न ही दक्षिणा चढ़ाई। महात्मा जी ठग की ओर मुस्कुराते हुए देखने लगे और बोले कि वत्स, तुम्हारा यहाँ किस लिए आना हुआ? ठग ने कहा कि मेरी पत्नी ने कहा था कि महात्मा जी के दर्शन करके आओ, इसलिए मैं आया हूँ। तब महात्मा जी ने ठग से कहा कि लगता है तुम्हारी पत्नी बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की है। वत्स, क्या तुम कोई व्रत उपवास पूजन पाठ भजन आदि करते हो?
तो ठग बोला, महाराज मेरे पास इन सब चीज़ों को करने का समय नहीं है। तब महात्मा जी ने कहा कि कोई बात नहीं, तुम रोज शिवजी के मंदिर में जाकर जल चढ़ाया करो और दीपक कर दिया करो। लेकिन ठग ने कहा कि नहीं महाराज, इतना समय मेरे पास नहीं है। महात्मा जी ने पुनः कहा कि कोई बात नहीं, फिर तुम ही बताओ तुम क्या कर सकते हो। तब ठग बोला कि मेरा पड़ोसी रोज महादेव जी के मंदिर में दीपक करने के लिए जाता है, मैं ऐसा कर सकता हूँ कि रोज उसके जलाए हुए दीपक को मंदिर में जाकर बुझा कर आ जाऊंगा। एक बार तो महात्मा जी को ऐसा सुनते ही क्रोध आया, लेकिन उसी क्षण उन्होंने अपने क्रोध को काबू में किया और थोड़ी देर सोच विचार करने के बाद महात्मा जी ने सोचा कि कोई बात नहीं, इसी बहाने ही सही यह मंदिर में भोलेनाथ जी के दर्शन तो करेगा ही। अगर यह महादेव जी के दर्शन कर लेगा, मंदिर की सीढ़ी भी चढ़ जाएगा तो भी इसका कल्याण हो जाएगा। साधुजनों का कार्य तो दूसरों का कल्याण और परोपकार करना ही होता है। तब महात्मा जी ने ठग से कहा कि बेटा तुम ऐसा ही करना, लेकिन इस नियम को तुम तोड़ना मत। रोज यह काम करके ही तुम्हें खाना खाने का नियम लेना है। अब ठग रोज यह काम करने लगा। जब उसका पड़ोसी महादेव जी के मंदिर में दीपक जलाकर बाहर मंदिर से निकलता, ठग मंदिर में जाता और दीपक बुझाकर घर आ जाता और खाना खा लेता। लेकिन एक दिन जब उसका पड़ोसी दीपक करके बाहर आया, ठग मंदिर में दीपक बुझाने के लिए गया तो दीपक पहले से ही बुझा हुआ था, क्योंकि उस दिन तेज तेज हवाएं चल रही थी। उस दिन महाशिवरात्रि का दिन था, सावन का महीना था, मंदिर में बहुत भीड़ थी। उसे किसी और का दीपक बुझाने का मौका नहीं मिला। वह पूरे दिन वहीं बैठा रहा, भूखा प्यासा। शाम हो गई, रात हो गई, मंदिर में जागरण शुरू हो गया। वह पूरे समय दीपक बुझाने का मौका तलाश करता रहा, लेकिन उसे मौका ही नहीं मिला। गांव के लोगों ने समझा कि यह कीर्तन में बैठा है, भगवान का बड़ा ही भक्त है। इस तरह महाशिवरात्रि को उसका उपवास हो गया। इस तरह कई बरस बीत गए। जब उसकी मृत्यु हुई तो उसी दिन उसके पड़ोसी की भी मृत्यु हो गई। दोनों को यमदूत नरक में ले गए। तब शिवजी के गण यमलोक में पहुँचे और यमराज से कहा कि महाराज, आपके दूत गलती से इस आदमी को नरक में ले आए हैं, इसे तो स्वर्ग में जाना है। तब यमराज बोला कि अरे, यह तो बड़ा ही ठग है, इसने पूरी उम्र गलत काम किया है, इसने न कोई व्रत उपवास किया, न ही कोई पूजा पाठ किया, बल्कि यह अपने पड़ोसी के जलाए हुए दीपक को रोज मंदिर में बुझा कर आता था। आप इसे कैसे धार्मिक पुरुष बता रहे हैं? अरे शिवगणों, अगर तुम्हें ले जाना है तो इसके पड़ोसी को लेकर जाओ, यह शिवलोक का अधिकारी है। यह रोज महादेव जी के मंदिर में दीपक जलाता था और रोज शिव जी के जल चढ़ाता था। तब शिवगणों ने यमराज से कहा कि नहीं यमराज जी, इस ठग ने महाशिवरात्रि के दिन पूरे 24 घंटे भूखे प्यासे रहकर मंदिर में जागरण किया, इसलिए इसे शिवलोक का वास मिला है। इस तरह एक महात्मा जी ने एक ठग के जीवन को सुधार दिया। इस तरह एक महात्मा जी के द्वारा ठग का उद्धार हो गया। भगवान महादेव सनत कुमार से बोले कि हे सनत कुमार, भगवान अगस्त्य को अर्घ्य किस प्रकार अर्पित किया जाता है, अब मैं तुम्हें इसकी पूरी विधि सुनाता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। इसको सुनने मात्र से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। सबसे पहले यह निश्चय करना चाहिए कि अगस्त्य का उदय कब होगा तथा उदय में 8 अथवा 10 दिन रात्रि रहें, तब से अर्घ्य देना आरंभ करना चाहिए। तुम उसकी विधि सुनो, वह मैं तुम्हें विस्तार से सुनाता हूँ। सबसे पहले जल में सफेद तिल मिलाकर उनसे स्नान करें। तत्पश्चात स्वच्छ सफेद वस्त्र पहनकर गले में माला धारण करके धातु से निर्मित छिद्र रहित कलश स्थापित करें। उसमें पंच रत्न डालकर उस पर घी का पात्र रखें। भांति भांति के फल माला वस्त्रों से सजाकर उसके ऊपर तांबे का पूर्ण कलश स्थापित करें। उस पर अगस्त्य ऋषि की मूर्ति स्थापित करें। मूर्ति अंगूठे जितने मोटी, स्थूल, दीर्घ, हाथों की जटाधारी, शांत व शोभा युक्त होनी चाहिए। उस मूर्ति में आह्वान करके गंध पुष्प आदि से षोडशोपचार विधि से पूजन करके नैवेद्य अर्पित करें। दही व चावल की बलि देवें। सोने चांदी या तांबे के पात्र में नारंगी, खजूर, नारियल, कोहड़ा, करेला, केला, अनार, बैंगन, नींबू, अखरोट, पिस्ता, नीलकमल, कमल, कुशा, दुर्वा, फल, पुष्प, विविध प्रकार की खाद्य सामग्रियां, 7 प्रकार का धान्य, 7 अंकुर, 5 पत्ते, 5 वस्त्र, सबको सामने रखकर घुटनों के बल बैठे। पात्र को मस्तक से लगाकर शीश झुकाकर मन में अगस्त्य मुनि का ध्यान करें। श्रद्धा भक्ति भाव से सभी को उनके अर्पित कर देवें और इस प्रकार से कहें कि काश पुष्प के समान हे अग्नि वायु से उत्पन्न, हे मित्र व वरुण के पुत्र, हे कुंभ योनि, आपको मैं परिवार सहित नमस्कार करता हूँ। हे विंध्य वृद्धि के नाशक, हे मेघ जल के विनाशक, हे रत्न वल्लभ, हे लंकावास, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। जिसने आतापी वातापी जैसे महाबली असुरों का भक्षण किया, जो लोप मुद्रा के पति हैं उन्हें प्रणाम है। जिनका उदय होने पर पाप लुप्त हो जाता है, जिन्होंने जल बिंदुओं से पूर्ण समुद्र को पी लिया है, जिनके स्मरण मात्र से मानसिक चिंता, रोग, तीनों ताप विलीन हो जाते हैं, ऐसे पुत्र तथा शिष्य मंडली सहित अगस्त्य ऋषि को प्रणाम करता हूँ।
इस प्रकार से प्रार्थना करके द्विज जाति लोग वैदिक मंत्र अगस्त्य नध से तथा स्त्री व शुद्ध पौराणिक मंत्रों के द्वारा अगस्त्य मुनि को अर्घ्य देकर स्तुति करें और कहें कि हे राजपुत्री, हे महाभागे, हे ऋषि पत्नी, हे वरानने, हे लोपामुद्रा, आपको प्रणाम है। मेरा यह अर्घ्य आप स्वीकार करें। इस प्रकार से अर्घ्य देकर 1008 अथवा 108 घी की आहुति देवें। इस प्रकार से हवन करके अगस्त्य मुनि को प्रणाम करके पूजन और आहुति देकर विसर्जन करते हुए कहना चाहिए, हे अचिंत्य चरित्र वाले अगस्त्य मुनि, मैंने श्रद्धा पूर्वक आपका पूजन किया है, इसलिए आप इस लोक और परलोक के सारे कार्य पूर्ण करके यहाँ से प्रस्थान करें। इस प्रकार से अगस्त्य ऋषि का विसर्जन करके मूर्ति ब्राह्मण को देनी चाहिए। ब्राह्मण वेद वेदांग सात्विक व कुटुंब होना चाहिए। उस ब्राह्मण का भली प्रकार से दक्षिणा आदि भोजन करा के सत्कार करना चाहिए और मन में यह धारणा करनी चाहिए कि द्विज रूप अगस्त्य मुनि इसे ग्रहण कर रहे हैं। दीनों के रक्षक अगस्त्य ऋषि को प्रणाम करता हूँ। उसके बाद सोने के सींग वाली, दूध देने वाली, चांदी के खुर वाली, बछड़ा सहित तांबे के पीठ वाली शोभायमान श्वेत वर्ण की सुडोल गाय दान करनी चाहिए। दूध धोने के लिए कांसे का पात्र, घंटी, वस्त्र से युक्त सभी चीजें दान करनी चाहिए। अगस्त्य नक्षत्र से पहले 7 दिन तक अर्घ्य देकर 7वें दिन गाय दान करनी चाहिए। इस प्रकार से 7 वर्ष तक अर्घ्य देते रहने से मनुष्य जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाता है। यह सब काम निष्काम भाव से करने चाहिए, तभी फल प्राप्त होता है। किंतु सकाम भाव से इच्छा रख कर करने से यह सुंदर रूप वाला आरोग्यता से युक्त चक्रवर्ती राजा बनता है। ब्राह्मण 4 वेद तथा 6 शास्त्र का ज्ञाता होता है। क्षत्रिय को समुद्र पर्यंत पृथ्वी प्राप्त होती है। वैश्य गो धन अपार धन संपत्ति का स्वामी बनता है। शूद्र को धन आरोग्य सत्य की प्राप्ति होती है। स्त्री को दीर्घायु पुत्र सौभाग्य धन लक्ष्मी संपन्नता वैभव सुख प्राप्त होता है। विधवा को महान पुण्य प्राप्त होता है और मोक्ष मिलता है। कन्या को चिरायु मनपसंद पति प्राप्त होता है। रोगी को रोग मुक्त कंचन जैसी काया प्राप्त हो जाती है। जिस देश में अगस्त्य मुनि का पूजन किया जाता है उस देश में मेघ वर्षा समय पर होती है, अतिवृष्टि नहीं होती, सभी प्रकार की रोग व्याधियां नष्ट हो जाती है। जो मनुष्य इस महात्म्य को पढ़ता है, सुनता है, सुनाता है, वह सभी पापों से मुक्त होकर इस धरती पर समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद हंस के समान विमान में बैठकर स्वर्ग में वास करता है। जो निष्काम भाव से स्वर्ग को जाता है वह जीवन पर्यंत मोक्ष को प्राप्त होता है। इस तरह आज मैंने आपको सावन मास के महात्म्य का 28वां अध्याय सुनाया। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।